Hello everyone, welcome back to my channel. And आज की क्लास में मैं आप सबके साथ डिस्कस करने वाली हूँ Polymer chemistry के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। साथ ही साथ इस क्लास का बेनिफिट आपके लिए ये रहेगा कि उन टॉपिक्स पे आपको notes भी मिलेंगे डिटेल में, वो भी फ्री में। एक ही क्लास को देखने के बाद आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक भी पता चल जाएंगे और उसके notes भी मिल जाएंगे। यानी कि आप एक क्लास को देख के अपने handmade notes बनाना चाहते हो तो बना सकते हो, अदरवाइज़ आप स्क्रीनशॉट ले लेना एंड आपके पास एक notes की पीडीएफ बुक तैयार हो जाएगी जो कि बिल्कुल फ्री होगी। Polymer chemistry NET JRF and MSc के स्टूडेंट दोनों के लिए इंपॉर्टेंट पोर्शन है और ये क्लास भी दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। सेकेंड यूनिट की क्लास मैं अलग क्लास में शेयर करूंगी, आज सिर्फ ये फर्स्ट यूनिट की है। तो सबसे पहले Polymer का इंट्रोडक्शन है, Polymer की हिस्ट्री है। अब यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लो, then अपने handmade notes बनाने notes बना लो, अदरवाइज पीडीएफ बना लेना उसकी, तो आपके लिए बेनिफिट रहेगा कि आपको एक क्लास से सब कुछ पता चल जाएगा। तो Polymer की हिस्ट्री आपको पता है, मोनोमर यूनिट्स होते हैं, बहुत ज़्यादा मोनोमर यूनिट्स मिलके जब एक कंबाइंड फॉर्म बनाते हैं तो उसे हम Polymer कहते हैं। Polymer का जो इंट्रोडक्शन है वो बेसिक है, हिस्ट्री भी है, जिससे कि क्वेश्चन आपके आने के चांसेस रहते हैं एमएससी में भी एंड नेट जेआरएफ में भी। तो अगर हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो Polymer की हिस्ट्री 1950 से स्टार्ट हुई थी एंड 1930 में a number of monomer units को जब रिकम्बाइन किया गया था और उसे हमने Polymer बोला था, फॉर एग्जांपल वो सेलुलोज, स्टार्च एंड प्रोटीन थी, तो वो उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है Polymer का। यहाँ से क्वेश्चंस आने की इतने चांसेस नहीं रहते, बट ये रहता है कि जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है अगर हम Polymer की बात करते हैं तो वो कहाँ से स्टार्ट हुआ, तो वो यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसी टाइप से अदर सब्जेक्ट की क्लासेस भी आपको मिल जाएंगी। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं सबसे फर्स्ट जिगलर नाटा कैटालाइसिस कौन से होते हैं, तो आप देख सकते हो T I C L three और ए I R three इसके एग्जाम्पल हैं। ये आपको बहुत अच्छे से नोटिस करना है, इसीलिए ये क्लास मैंने शेयर की है जिसमें कि आपको कंप्लीट यूनिट ना एक ही साथ हो जाएगी, आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। जो भी यहाँ पे है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब Polymer आप देख सकते हो, a polymer is a large molecule composed of a repeating structure units connected by covalent chemical bonds, यानी कि लार्ज मॉलिक्यूल है जिसमें कि बहुत सारे नो मोनोमर यूनिट्स मिलके बनाते हैं, जिसे इसे हम मैक्रोमोलिक्यूल भी कहते हैं। और जो मोनोमर यूनिट्स हैं वो कनेक्टेड होते हैं कोवेलेंट केमिकल बॉन्ड्स के थ्रू, तो उसे हम Polymer बोलते हैं। इसके एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं डीएनए, प्लास्टिक, प्रोटीन्स, ये सभी क्या है, मोनोमर यूनिट्स हैं। प्रोटीन का आपको पता है कि अमीनो एसिड्स की यूनिट्स से मिलके, तो वो आपके क्या है कि आपके Polymer के ही एग्जाम्पल हैं। A simple example of polypropylene whose repeating unit structure is shown below. तो इसकी स्ट्रक्चर आप देखिए तो वहाँ से आपको क्लियर समझ आ जाएगा। तो इसकी स्ट्रक्चर है। Polymer जो है वो प्लास्टिक की स्टेज भी है। आप अगर इसकी पीवीबी देखते हो, पीवीसी आपको अलग से कराई जाती है, बैकेलाइट आपको कराई जाती है, तो ये सभी आपके Polymer के लिए हैं एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है उस पर आपको नोट करके मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखा मिल जाएगा। हालांकि इस क्लास में सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ही मैंने इंक्लूड किए हैं, तो नेट जेआरएफ से हो या एमएससी कर रहे हो, इस क्लास को कम्प्लीटली आपको वॉच करना, आपको Polymer का सब कुछ मटेरियल मिल जाएगा एक ही क्लास में। एक क्लास की जगह अगर आप नेट पे सर्च करोगे, यूट्यूब पे सर्च करोगे तो आपको पंद्रह क्लासेस अलग से देखनी पड़ेंगी, तो आपका टाइम वहाँ जाएगा। बट इस एक क्लास में एक ही क्लास को देखो, टॉपिक भी समझ आएंगे एंड आपको notes भी मिल जाएंगे फ्री में, आपको जिसमें कुछ भी चार्ज नहीं देना है। Then यहाँ पे Polymer सिंथेसिस एंड आपके बायोलॉजिकल सिंथेसिस, तो इसमें ऐसा कुछ समझने जैसा है नहीं, फिर भी मैंने share कर दिया, स्क्रीनशॉट लेके आपको करने हैं तो आप कर सकते हो। जैसे आप कंप्लीट बुक करते हो ना खुद से, ऐसी मैंने क्लासेस बनाई हैं और ये आपको सभी सब्जेक्ट की मिलेंगी। आपको जिस सब्जेक्ट की जाननी है, जिस सब्जेक्ट की इस टाइप से बुक चाहिए, आप कमेंट करके भी बता सकते हो, फ्री में आपको मिल जाएंगे, कोई प्रॉब्लम कहीं भी नहीं है। सिर्फ स्टूडेंट की नीड होनी है, आपको थोड़ा सा हार्ड वर्क करना है। प्लेलिस्ट आप चेक करोगे तो Polymer chemistry के जिस भी टॉपिक्स पर अलग से क्लास share है एक एक टॉपिक पर, वो सभी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। लेबोरेटरी सिंथेसिस कैसे होता है Polymer का, वो भी आप देख सकते हो कि डिवाइडेड होता है टू कैटेगरीज में, condensation polymer and addition polymerization. अब जो एडिशन Polymerisation है उससे आपका लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन एमएससी में आता है एंड कंडेंसेशन Polymerisation से भी आता है। बट अगर हम नेट जेआरएफ की बात करते हैं तो वहाँ से आपसे सिर्फ पॉइंट्स पूछे जाते हैं, होमोप्लास्टिक का एग्जाम्पल पूछ लिया, थर्मोसेटिंग का एग्जाम्पल्स पूछ लिया, तो इस टाइप से क्वेश्चन आपके नेट जेआरएफ के अकॉर्डिंग बनते हैं। तो ये क्लास आपको कंप्लीट बुक मैंने दे दी है, जो आप मार्केट से बाय करोगे तो आपको चार सौ से पाँच सौ रुपये में एक नॉर्मल बुक मिलेगी, बट मैं यहाँ पे फ्री में share कर रही हूँ, सिर्फ आपको अपना थोड़ा सा टाइम देके इसे वॉच करना है। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि मोनोमर क्या होते हैं एंड रिपीट यूनिट क्या होती हैं। शॉर्ट टाइप का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो a polymer is made up of many small molecule which have combined to form a single large molecule. ठीक है, यानी कि बहुत सारे मोनोमर यूनिट्स क्या होती है वो तो आपकी मैक्रोमोलिक्यूल बनाती है, बट यहाँ पे क्या होता है, एक सिंपल यूनिट स्मॉल पार्ट्स में एक साथ कंबाइन होकर जब मॉलिक्यूल बनाती है तो उसे हम, उस लार्ज मॉलिक्यूल को हम मोनोमर बोलते हैं, और जो यूनिट्स रिपीट होती हैं वन बाय वन उसे हम रिपीटेड यूनिट्स बोलते हैं। Then इसका आप एग्जाम्पल देख सकते हो, इथाइलिन इसका एग्जाम्पल है। अब मोनोमर में ही आपका एक आ जाता है होमोपॉलीमर एंड सेकेंड आ जाता है कोपॉलीमर। होमोपॉलीमर क्या होता है, polymer form from a one kind of monomer unit is called homopolymer. और जो कोपॉलीमर होता है वो होता है जब एक कोई भी monomer unit different different kinds के मोनोमर यूनिट से बनी हो या डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स के प्रोडक्ट से बनी हो, मॉलिक्यूल से बनी हो, तो उसे हम कोपॉलीमर बोलते हैं, यानी कि मिक्स्ड Polymer जिसमें पाए जाते हैं। ठीक है, ये इसके एग्जाम्पल हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये डायग्राम आपको सेम बनाना है, सेम कॉपी कर सकते हो, वीडियो को पॉज करके भी notes बना सकते हो हैंडमेड बनाने, क्योंकि मटेरियल मैंने उसी बुक से दिया है जिस बुक से आपको यूज़फुल रहेगा एंड आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्लियर। अब इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है Polymer की जहाँ भी बात आती है वो होता है degree of Polymerisation. Degree of Polymerisation क्या है उस पर एक स्पेशल लॉन्ग क्लास मैंने share की है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो भी देख सकते हो। बट यहाँ मैराथन क्लास है जिसमें कि कंप्लीट यूनिट आपको एक साथ कराने वाली हूँ, तो इसमें भी हम डिस्कस करेंगे डिटेल में, आपका रिवीजन टाइप का हो जाएगा। In polymerization reaction the polymer molecule form contain a structure identical repeating itself several times and these repeating entities are called the repeat unit of polymer. इसमें एग्जाम्पल अगर मैं देखती हूँ, the size of polymer molecule is divided by number of repeat unit it is present and this is called the डिग्री ऑफ Polymerisation, यानी कि जो रिपीटेड यूनिट्स अपने आप को रिपीट कर रही हैं उनकी जो स्ट्रक्चर होती है या उनमें जो कंटेनमेंट होती है उसे हम डिग्री ऑफ Polymerisation कहते हैं। इसके एग्जाम्पल्स भी हैं। पॉलीथाइलिन का एग्जाम्पल लेते हैं हम, three C H two C H two repeat units हैं, तो इसकी जो डिग्री ऑफ Polymerisation है वो थ्री होगी। क्लियर हुआ? अब इस एग्जाम्पल से आपका क्लियर हो गया। देना जाता है क्लासिफिकेशन ऑफ Polymer. तो क्लासिफिकेशन जो है Polymer का वो हम डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस पे अकॉर्डिंग दे सकते हैं, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट है कि सोर्स ऑफ ओरिजिन के अकॉर्डिंग, देन स्ट्रक्चर के according, then mode of synthesis के अकॉर्डिंग एंड देन है इंटर पार्टिकल फोर्स के अकॉर्डिंग। तो सबसे फर्स्ट हम देखते हैं classification of polymer based upon origin and source. इसमें आपके दो टाइप के होते हैं, natural polymer and synthetic polymer. Natural आपको पता ही है जो कि नेचुरल मटेरियल से आइसोलेट किया जाता हो। एग्जाम्पल इसके प्लांट से आइसोलेट कर सकते हैं, एनिमल से आइसोलेट कर सकते हैं, तो उसे हम नेचुरल Polymer बोलते हैं। नेचुरल Polymer कौन-कौन से होते हैं? पॉलीसैकेराइड हो सकता है जिसमें आपका एग्जाम्पल स्टार्च एंड सेलुलोज है जो कि काफ़ी कॉमन है। सेकेंड है प्रोटीन। प्रोटीन की अगर हम डिस्कस करते हैं तो these are the alpha amino acids and the building blocks of animal cells, यानी कि प्रोटीन का अगर हम लेते हैं तो वो एनिमल सेल से ही हम कंबाइन करके ले सकते हैं और ये आपका नेचुरल Polymer में ही आ जाता है। थर्ड पॉइंट है न्यूक्लिक एसिड, तो इसमें डीएनए आरएनए कॉमन है आपको पता है। एंड फोर्थ है नेचुरल Polymer जो रबड़ होती है वो है, जिसके एग्जाम्पल है टू मिथाइल वन या थ्री ब्यूटाडाइन जिसे हम आइसोप्रीन भी कहते हैं, ठीक है। देन बायोपॉलीमर क्या होते हैं? It may be noted that polymer like polysaccharide, protein, nucleic अम्ल which control different life process in plant and animal are called biopolymer, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जैसे जैसे हैं वो मैं पॉइंट टू पॉइंट आप सबके साथ डिस्कस करती रहूँगी। अब यहाँ पे सेकंड है synthetic polymer. The polymer which are prepared in a laboratory are referred to as a synthetic polymer, यानी कि जिसे हम प्लांट या एनिमल से ना लेके लेबोरेटरी में जिसे हमें तैयार करना पड़ता है वो आपका सिंथेटिक होता है। एग्जाम्पल है पीवीसी या synthetic rubber, nylon, bakelite, Orlon, polyester and terylene इसके एग्जाम्पल हैं सिंथेटिक Polymer के। तो आई होप यहाँ तक की क्लास आपको समझ आ रही है। ऐसी ही अदर सब्जेक्ट की क्लासेस भी आपको मिलती रहेंगी, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, फिजिकल, स्पेक्ट्रोस्कोपी, जो भी आपकी चॉइस है जिसके बारे में आपको इस टाइप से मैराथन क्लास चाहिए कि आपकी कंप्लीट यूनिट एक बार में रिवाइज हो जाए तो वो आप कमेंट करके बता सकते हो। देन है classification of polymer based on a structure. तो क्लासिफिकेशन की अगर मैं बात करती हूँ Polymer की तो वो थ्री टाइप्स का होता है। सबसे फर्स्ट है लीनियर। लीनियर मतलब कि जो Polymer सिर्फ लाइन की तरह पाए जाते हैं, सिंपल लैंग्वेज में समझिए। सेकंड है ब्रांच्ड, जिसमें एक Polymer से दो या तीन ब्रांच आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। एंड थर्ड है क्रॉस लिंक्ड। क्रॉस लिंक आप समझ सकते हो कि जो एक दूसरे को क्रॉस करते हो तो उस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग हम क्रॉस लिंक कहते हैं। नेम से ही सिंपल है, आप यहाँ पे देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लेना। ये फर्स्ट पे आपका लाइनर है, देन ब्रांच्ड है एंड देन क्रॉस लिंक है। क्लियर। अब यहाँ पे थ्योरेटिकल जो मैंने आपको बताया है वो थ्योरी में वही लिखा हुआ है, तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप handmade notes भी बना सकते हो वीडियो को पॉज करके, ठीक है। आपको ऐसी क्लासेस यूट्यूब पे कहीं भी नहीं मिलेंगी कि आपको कंप्लीट यूनिट, कंप्लीट बुक के notes एक ही क्लास में दे दिए हैं, वो भी फ्री में, ठीक है। तो ये लीनियर के हैं, then branch के भी हैं। तो ये आप एग्जाम्पल के लिए साथ ही साथ डायग्राम भी बना सकते हो। चैनल आपको पसंद आए तो आप प्लीज़ वीडियोस को SHARE कर सकते हो अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, एंड SUBSCRIBE भी कर सकते हो चैनल को। अब यहाँ पे आ जाता है chain growth and step growth polymer. ये पॉइंट आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लाइक Polymer ना आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी आती है। आपने देखा होगा तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की एक कंप्लीट यूनिट Polymer है। लास्ट सेमेस्टर में वही Polymer आपकी एक बुक बना दी गई है। तो अगर आप Polymer को समझ गए, इन स्टेप को समझ गए, जो Polymer की फर्स्ट यूनिट है, ये आपकी आपको लाइफ टाइम काम आएगी, आपके स्पेक्ट्रोस्कोपी में भी काम आएगी, आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में भी काम आएगी, NET J R F C S I R की तैयारी करोगे तब भी काम आएगी। तो इन स्टेप को समझो। chain growth कौन सी होती है, जिसमें Polymer के जो स्टेप्स आपको देखने के लिए मिलते हैं वो वन बाय वन चलते हैं एंड उसमें ग्रोथ आपको देखने के लिए मिलती है। रिएक्शन से समझो क्योंकि मैं मटेरियल के अकॉर्डिंग यहाँ पे नहीं समझा रही हूँ। इनिशिएशन का स्टेप हुआ, देन क्या होगा, इनिशिएशन का स्टेप जो आपका प्रोडक्ट मिला है वो आपका मोनोमर से रिएक्ट करेगा, देन आपको इंटरमीडिएट स्पीसीज मिल जाएगी, देन आपका इंटरमीडिएट स्पीसीज मोनोमर से रिएक्ट करेगा और क्या बना देगा, एक बिगर इंटरमीडिएट स्पीसीज बना देगा। तो क्या हुआ, chain growth Polymer इसे हम कहेंगे। क्यों? क्योंकि इसकी जो चेन थी उसमें ग्रोथ आपको देखने के लिए मिल गई। अब वो कैसे मिली, ये आपको लिखना है कि इनिशिएशन स्टेप में ये हुआ, प्रोपेगेशन में ये हुआ एंड टर्मिनेशन में ये हुआ। इनिशिएशन, प्रोपेगेशन, टर्मिनेशन स्टेप आपको आने चाहिए, नहीं आते तो मेरी क्लास SHARE है डिटेल में, वो चेकआउट कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे स्टेप है। अब सेकंड है आपकी स्टेप ग्रोथ Polymerisation. इसमें क्या है, उसमें सिर्फ आपकी चैन में ग्रोथ हो रही थी, बट इसमें स्टेप्स भी ग्रो होंगे। आप देख सकते हो इसमें आपको कंडेंसेशन का स्टेप, देन अगेन कंडेंसेशन का second step, third step, then again उसमें स्टेप देखने के लिए मिलेंगे। तो इसमें क्या होता है, इसमें स्टेप्स में ग्रोथ आपको देखने के लिए मिलती है Polymer में। उसके लिए डिटेल में डिस्कस करने के लिए आपको या तो अलग से क्लास देखनी होगी, बट यहाँ पे मैं रिवीजन करा रही हूँ तो रिवीजन का मटेरियल ही मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, सिंपल। अब यहाँ पे आ जाता है आपका शॉर्ट टाइप का मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्मोप्लास्टिक क्या होते हैं। These are the polymer in which the interpretation force is attract are in between those of elastomer and fibre. The polymer can be easily mould into desired shape by heating is called on the room temperature. This is called thermoplastic. Thermoplastic को हम चेंज कर सकते हैं, ये इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अपनी डिज़ायर जो भी हमारी चॉइस है, लाइक हमें जो भी बनाना है उसके अकॉर्डिंग, बट हम थर्मोसेटिंग को चेंज नहीं कर सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है हीटिंग या किसी भी टूल्स के अकॉर्डिंग। ये एग्जांपल है। एंड थर्मोप्लास्टिक के एग्जांपल की बात करते हैं तो पीवीसी इसका एग्जांपल होता है या पॉलीथाइलिन भी हो सकता है।
क्लियर हुआ? एंड अगर थर्मोसेटिंग की आप डेफिनेशन पढ़ोगे, these are the polymer which have been which became hard and infusible on heat, यानी कि जैसे ही थर्मोसेटिंग हीट के कांटेक्ट में आते हैं तो वो हार्ड हो जाते हैं और उनकी शेप हम चेंज नहीं कर सकते हैं। बट थर्मोप्लास्टिक के हीट के या रूम टेम्परेचर पे भी थोड़े सॉफ्ट हो जाते हैं और उनकी शेप हम अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, यानी कि एक से हमें दूसरा बनाना है तो वो हम बना सकते हैं। ये इनका मेन एग्जाम्पल है और इन दोनों में डिफरेंस भी पूछा जा सकता है। नेट जे आर एफ हो या एम एस सी हो, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसी के अकॉर्डिंग करिए। अब यहाँ जो आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है, ये मैंने एम एस सी के अकॉर्डिंग लिखा हुआ है। What is the difference between addition and condensation polymerization, जो मैंने पीछे भी डिस्कस किया कि इससे मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन आपका आता है, एवरी ईयर रिपीट होता है एमएससी में। आपने मेरे क्वेश्चन पेपर देखिए तो देखिए आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे Polymerisation क्या होता है पहले तो वो समझिए। डिटेल में क्लास शेयर है, बट अगर आपको रिवीजन ही करना है तो ये क्लास भी आपके लिए इनफ रहेगी। Polymerization is a process which allows simple low molecular compound to combine and form a complex high molecular weight compound. For the process, each molecule of compound should have the capability to react at least with one or two molecule of a same compound. यानी कि Polymerisation होता है जिसमें कोई भी लो मॉलिक्यूलर वेट के कंपाउंड किसी सेम लो मॉलिक्यूलर या हायर मॉलिक्यूलर वेट के कंपाउंड के साथ कंबाइन करके एक लार्ज मॉलिक्यूल बना सकते हैं। इस प्रोसेस को हम Polymerisation कहते हैं। बट इसमें शर्त यही रहती है कि वो अपने जैसे एक या दो कंपाउंड से रिएक्शन कर पाएँ। इसमें आपके एग्जाम्पल हो सकते हैं O H, C O O H, N H two, S H या एन सी ओ, ठीक है। देन है as describe earlier the polymerization is affected by two process, addition and condensation. अब हम एडिशन की बात कर लेते हैं। एडिशन प्रोसेस जो है वो क्या होती है। सबसे फर्स्ट इसे हम चेन Polymerisation भी कहते हैं, कंफ्यूजन नहीं रखना है। This type of polymerization is characterized by a self addition of the monomer molecule rapidly through a chain reaction. The product has the same composition as the monomer molecule. यानी कि इसमें क्या होता है, चेन Polymerisation यानी कि चेन का जो एक कंपाउंड है, मोनोमर यूनिट है, वो सेम कंपाउंड के साथ रिएक्शन करके एक chain growth में Polymerisation की जो प्रोसेस है उसे करता है। इसमें भी शर्त यही है कि वो अपने जैसे एक या दो मॉलिक्यूल से रिएक्ट कर पाए, ठीक है। एंड देन है इस रिएक्शन में कोई भी बाय प्रोडक्ट नहीं बनता है, since the compound containing reactive double bonds, और इसमें डबल बॉन्ड्स ही आपको देखने के लिए मिलते हैं। अब इसकी अगर मैं एग्जांपल्स की बात करती हूँ तो आप समझ सकते हो, ओलिफिन है जिसमें कि आपको इथाइलिन मिल सकता है या प्रोपिलिन मिल सकता है, डाइइन्स में आइसोप्रीन इसके एग्जांपल है, देन विनाइल कंपाउंड में एक्रिलामाइड इसके एग्जांपल्स हैं। तो दो से तीन एग्जांपल जो आप याद रख सकते हो वो आपको यहाँ पे याद रखने हैं। अब यहाँ पे मैं एडिशन Polymerisation की बात करती हूँ तो इसमें आपको थ्री स्टेप देखने के लिए मिलते हैं, same initiation, propagation and termination. तो फ्री रेडिकल की जो एडिशन Polymerisation है उसमें हम देखेंगे इनिशिएशन के स्टेप पता है। इनिशिएशन में क्या होता है, फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन आपको देखने के लिए मिलता है। दो मोनोमर यूनिट एक जैसे सेम मोनोमर यूनिट जब एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं तो फ्री रेडिकल जनरेट करते हैं, तो वो हो गया आपका इनिशिएशन। डिटेल के लिए अलग से आपको इनिशिएशन, प्रोपिगेशन, टर्मिनेशन को समझना है। अगर आपने अभी तक मेरी ओल्ड क्लासेस को नहीं देखा है तो वो चेक करो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है।
क्लियर हुआ? अभी आपका क्या हुआ कि आपका जो फ्री रेडिकल है वो बन गया। अब आपको क्या मिलेगा, प्रोपेगेशन। फ्री रेडिकल की जो फॉर्म थी उसमें आपको chain growth देखने के लिए मिल जाएगी एंड टर्मिनेशन में क्या होगा, जो आपका फ्री रेडिकल था वो रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे आपकी जो प्रोसेस थी वो एंड होती है। एंड अगर आपको इसे अनपेयर्ड मॉलिक्यूल की तरह देखना है तो ये भी इसके notes है, वो भी आप अपने पास रख सकते हो। इनिशिएशन स्टेप को अगर हम Polymer की तरह देखेंगे प्रॉपर तरीके से तो वो इस टाइम का आपको देखने के लिए मिलेगा। आर फ्री रेडिकल रिएक्ट करता है जब C H two C H X के साथ, तो क्या होता है कि आर इससे कनेक्ट हो जाता है फ्री रेडिकल की फॉर्म में। देन आ जाता है आपका प्रोपेगेशन। तो इनिशिएशन से जो स्टेप आपका जो फ्री रेडिकल इनिशिएट हुआ वो रिएक्ट करता है मोनोमर यूनिट के साथ और दोनों मिलकर chain growth की प्रोसेस बना देते हैं और आपको एक मैक्रो मॉलिक्यूल देखने के लिए मिल जाता है प्रोपेगेशन स्टेप में। क्लियर, जो कि आपको यहाँ पे शो हो रहा है। टर्मिनेशन जो कि थर्ड स्टेप है, इसमें क्या होता है कि आगे चैन में ग्रोथ देखने के लिए नहीं मिलती, स्टेप जो है वो स्टॉप हो जाते हैं और इसीलिए इसे हम टर्मिनेशन कहते हैं, यानी कि ये जो प्रोसेस चलती आ रही है उसे टर्मिनेट कर देता है, जैसा कि नेम से ही रिप्रेजेंट है। अब इसका एग्जाम्पल देख सकते हो, प्रोपेगेशन से जो स्टेप आया वो आपका जब मोनोमर यूनिट के साथ रिएक्ट करता है तो वो फ्री रेडिकल फॉर्म नहीं करता है, वो उसे स्टेप को एंड करके एंड फ्री रेडिकल को टर्मिनेट करके अपनी जो chain growth की Polymerisation थी उसे स्टॉप कर देता है टर्मिनेशन स्टेप में, और ये प्रोसेस यहीं एंड हो जाती है। अब आ जाता है next important question, ionic polymerization. Ionic polymerization की अगर मैं बात करती हूँ तो टू पार्ट में डिवाइडेड होती है, कैटायनिक Polymerisation और एनायनिक Polymerisation. मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसा मैंने स्टार्टिंग में कहा क्लास में जो भी कुछ डिस्कस होगा ना आज की मैराथन में वो मोस्ट इंपॉर्टेंट ही है। लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन आता है जिसमें कैटायनिक भी आपको एक्सप्लेन करना है और एनायनिक भी। तो अगर हम कैटायनिक की बात करते हैं, in this type of polymerization initiator monomer are used during the chain growth and the initiation is step by sorry step is done by proton and the propagation carried out by a carbonium ion. यानी कि इनिशिएशन तो प्रोटॉन के थ्रू होगा जिसमें कि लुईस एसिड यूज़ कर सकते हैं हम। लुईस एसिड एसिड बेस का कॉन्सेप्ट लास्ट क्लास में ही share किया है, आपने नहीं देखा है तो वो चेकआउट कर लीजिए, ठीक है। एंड मोनोमर यूनिट जो यूज़ होंगी वो आपकी स्टायरीन हो सकती है, मिथाइल स्टायरीन हो सकती है या विनाइल ईथर भी हो सकता है। क्लियर हुआ? जहाँ भी Polymer की बात आए आपको ये ध्यान रखना है, इनिशिएशन, प्रोपेगेशन, टर्मिनेशन आपको हर एक स्टेप में देखने के लिए मिलेंगे। और अगर आपके ये तीनों स्टेप ही क्लियर नहीं हैं तो सॉरी, आपका Polymer की जो या वो ऑर्गेनिक में हो या वो नेट जे आर एफ में हो, एम एस सी में हो या स्पेशल Polymer जो सब्जेक्ट है वो हो, आपको समझ ही नहीं आएगा अगर आपको इनिशिएशन, प्रोपेगेशन और टर्मिनेशन स्टेप नहीं आते। मैंने काफ़ी बेसिक तरीके से आपको समझाए हुए हैं, आप डिटेल में क्लास देखिए, आपको वो बहुत ईजीली समझ आ जाएंगे।
तो ये यहाँ पे एग्जांपल्स हैं, आप इजीली ये देख सकते हो वन बाय वन। notes आपको लिखने हैं तो आप handmade notes बना सकते हो, स्क्रीनशॉट लेके खुद से अपनी पीडीएफ तैयार कर लो, फ्री में आपकी बुक डाउनलोड हो जाएगी, बुक बन जाएगी पीडीएफ से, जो कि कंप्लीट मैं कराऊंगी। आज फर्स्ट यूनिट है, कल सेकंड यूनिट होगी, अदर सब्जेक्ट की भी ऐसे ही one by one daily unit की क्लास शेयर होगी, जिससे कि कोई भी दिक्कत स्टूडेंट को ना रहे। आप फ्री में notes ले सकते हो, कोई ज़रूरत आपको बाय करने की नहीं है, ना मेरे से ना कहीं और से, और कॉलेजेस ओपन नहीं है तो मैं आपका syllabus कंप्लीट करा दूँगी फ्री में ही। सिर्फ अपना थोड़ा सा टाइम दीजिए, ओल्ड क्लासेस को चेकआउट कीजिए और न्यू क्लासेस को भी डेली चेक कीजिए। एनायनिक Polymerisation की अगर मैं बात करती हूँ, it is a negatively charged anion process, ठीक है। एंड इसमें भी सेम आपको इनिशिएशन टर्मिनेशन प्रोसेस में देखने के लिए मिलती है। प्रोपिगेशन स्टेप जो है इसमें क्या है, जो इनिशिएट हुआ है कंपाउंड सेम वो अटैक करता है सेकेंड मोनोमर यूनिट पे, और इसमें पाई इलेक्ट्रॉन जो है वो पुश अवे हो जाता है at the end of molecule. And termination में सेम आपको टर्मिनेशन की प्रोसेस देखने के लिए मिलती है, बट यहाँ पे ना एग्जांपल्स आपको अलग-अलग तरीके से रिप्रेजेंट करने हैं एंड थ्योरी भी आपकी थोड़ी अलग होगी। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो कार्बन आयन हमने लिया है, क्योंकि हमने पहले बात की कि एनायनिक जैसा कि मतलब इसके नाम से ही है कि वो नेगेटिवली चार्ज होगा, then new monomer unit and आपस में कनेक्ट होकर वो क्या बना देंगे, कार्बन आयन बना देंगे। क्लियर। और ये स्टेप आपकी टर्मिनेशन की स्टेप हो जाएगी। In this case, the initiator used are generally the organoalkali compounds such as ethyl sodium, butyl lithium, triphenyl. ठीक है, अब इसमें हम देख लेते हैं टाइप्स ऑफ कोपॉलीमर्स। तो the copolymers involve two monomer. A variety of structure can be obtained even in a simple case of copolymer. The five important type of exist copolymer are as follows. यानी कि कोपॉलीमराइजेशन तो आपकी टू मोनोमर को इन्वॉल्व करती है अपने आप में, बट अगर हम कोपॉलीमर के टाइप की बात करते हैं तो ये फाइव टाइप को आपको नॉर्मली देखने के लिए मिल जाते हैं। इसमें फर्स्ट है आपका स्टेटिकल, सेकंड है अल्टरनेटिंग, थर्ड है ब्लॉक कोपॉलीमर। तो जब इसमें क्या है, स्टेटिकल में है when irregular propagation of monomer and monomer takes place, the two unit enter the chain in a statical formation. For example आप देख सकते हो A B then B then A then A A A then B then A, again आपको बी ए देखने के, तो क्या हुआ है कि स्टेटिकल फॉर्म आपको देखने के लिए मिल जाती है। सेकंड है अल्टरनेटिंग। अल्टरनेटिंग का तो मतलब समझाने की ज़रूरत ही नहीं है, जिसमें आपको जो मोनोमर यूनिट है वो अल्टरनेट तरीके से देखने के लिए मिलते हैं, यानी कि A B then A B then A B. ठीक है, थर्ड है आपका ब्लॉक कोपॉलीमर। इसमें क्या है, A B D I block, यानी कि कुछ पॉलो जो मोनोमर यूनिट है वो ब्लॉक फॉर्म में होती है एंड वो एक दूसरे से कंबाइन करके या अलग टाइप के मोनोमर यूनिट से कंबाइन करके एक ब्लॉक सेकंड सीक्वेंस तैयार करती हैं, तो उसे हम ब्लॉक पॉलीमर कहते हैं। और इसके एग्जाम्पल हैं वो वहाँ पे डाई ब्लॉक है, यहाँ पे आप देख सकते हो ए बी ए यानी कि ट्राई ब्लॉक आपको देखने के लिए मिल रहा है, थ्री टाइप्स के हैं। देन ए आपका नॉर्मल है, बी इसका क्या है ब्लॉक फॉर्म में है। थर्ड का देखोगे तो इसमें क्या है, ए ब्लॉक फॉर्म में है। फोर्थ में अल्टरनेटिंग ब्लॉक है, आप देख सकते हो A then B then A then B, तो यहाँ पे मैंने ब्लैक से रिप्रेजेंट किया हुआ है।
एंड फोर्थ पॉइंट है graft polymer. This is a non linear और branched block polymer which is form by attaching chain of a one monomer to the main chain of another homopolymer. Clear हुआ? अब यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन है वो है वल्कनाइजेशन। वल्कनाइजेशन आपका लॉन्ग टाइप का ही क्वेश्चन है। क्या प्रोसेस होती है इसमें, क्या है मेनली आपको प्रोसेस वल्कनाइजेशन की प्रोसेस देखने के लिए मिलती है। अगर हम वल्कनाइजेशन की बात करते हैं तो इसे गुड ईयर ने 1839 में डिस्कवर किया था और इस पर मेरी ये कंप्लीट लॉन्ग टाइप की क्लास है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो अगर आपको डिटेल में तैयारी करनी है, आपके पास टाइम है, तो आप Polymer की सभी क्लासेस को देखो, ठीक है। ये तो आपका मैराथन था कि अगर आपने पहले से मेरी वो ओल्ड क्लासेस देख रखी हैं तो आपका क्या है, इस क्लास के बाद रिवीजन हो जाएगा तो आपको अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पर अगर आपने पहले से ही इन लॉन्ग क्लासेस को नहीं लिया है तो आपको वो लॉन्ग क्लास भी लेनी है। उसके बाद इसे अगेन देखो तो कंप्लीट syllabus हो जाएगा आपका। एक से दो घंटे ही लगने ओल्ड क्लासेस को देखने में भी, तो कंप्लीट syllabus आपका बहुत ईजीली हो जाएगा। तो यहाँ पे इसकी प्रोसेस थी कि टू से फाइव एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पे share किए हुए हैं। ये बेंजोइल पेरोक्साइड की प्रोसेस में कैसे आपको वल्कनाइजेशन देखने के लिए मिलता है वो है। Then third point है वल्कनाइजेशन बाय जिंक ऑक्साइड। तो जिंक ऑक्साइड के थ्रू वल्कनाइजेशन कैसे होता है वो है। सिंपल है, कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपका लास्ट टेन ईयर में नहीं आया हो। वहीं से लेके मैंने यहाँ पे डिसाइड किया है कि ये मुझे आप सबको कराने हैं। अदरवाइज़ आप यूनिट देखोगे तो यूनिट में तो इनसे अलग भी आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे, बट मैंने वही क्वेश्चन share किए हैं जहाँ से आपका एटी परसेंट आना ही आना है। जो Polymer की फर्स्ट यूनिट्स है उससे आपका फोर्टी परसेंट आता है और जो सिक्सटी परसेंट है वो अदर यूनिट से आता है, यानी कि सिक्स यूनिट है Polymer में, एक यूनिट से ही आपका फोर्टी परसेंट आएगा, जो अलग यूनिट है उनसे सिर्फ आपका सिक्सटी परसेंट आना है। तो फर्स्ट यूनिट ये जो है आपकी, जो मैं आपको करा रही हूँ आज मैराथन क्लास में, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए डाउट नहीं रखो, इस क्लास को बहुत अच्छे से करो। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ओल्ड क्लासेस को भी देखो, आपको किस सब्जेक्ट की क्लास चाहिए वो भी आप कमेंट करके बता सकते हो। Then vulcanization by S two C L two है। Then है वल्कनाइजेशन बाय मरकैप्टो एसिड। तो ये उसके द्वारा आपको वल्कनाइजेशन की प्रोसेस देखने के लिए मिलेगी। इसके आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगेन मैं सेम रिपीट करूँगी, या आप notes बनाना चाहते हो हैंडमेड तो आप हैंडमेड notes भी बना सकते हो। मेरा काम था आपको रिवीजन कराना, जो कि मैं रिवीजन बहुत अच्छे से करा चुकी हूँ। अब आ जाता है polymerization in homogeneous and heterogeneous system. Homogeneous system क्या होता है? होमोजिनस सिस्टम में आपके फोर टाइप की Polymerisation आपको देखने के लिए मिलती है। फर्स्ट होती है bulk polymerization, solution polymerization, then है आपकी सॉल्यूशन पॉलीकंडेंसेशन एंड फोर्थ है मेल्ट पॉलीकंडेंसेशन। अब ये क्या है डिटेल में आपको समझना है। In bulk polymerization the whole system remain in a homogeneous phase. Homogeneous क्या होता है? जिसमें एक ही टाइप के मॉलिक्यूल या एक ही टाइप के एजेंट आपने यूज़ किए हों, एक ही टाइप के मोनोमर यूनिट्स हों, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट ना हो, होमोजेनस सेम टाइप के। ये आपको पहले से ही पता है ऑर्गेनिक में, तो वो आपने किया होगा। एंड इस टाइप की Polymerisation में आपको फोर पॉइंट फिफ्थ पॉइंट देखने के लिए मिल सकते हैं, वो आप देख सकते हो। सेकंड है आपकी सॉल्यूशन Polymerisation. तो इसमें क्या है, सॉल्यूशन Polymerisation भी आपकी होमोजेनस फेज में ही होगी, क्योंकि जो मोनोमर चेन ट्रांसफ़र एजेंट है वो यूज़ किया जाता है और वो फ्री रेडिकल बनाता है और वो डिसॉल्व हो जाता है इनर्ट सॉल्वेंट में। क्लियर? अब ये यहाँ पे पॉइंट्स है वो आप खुद कर लेना, इसमें समझाने जैसा कुछ भी नहीं है। देन सी पॉइंट है सॉल्यूशन पॉलीकंडेंसेशन, तो इसकी भी प्रोसेस काफ़ी ईजी है। And fourth point is melt polycondensation. So ये आपकी जो मैराथन क्लास है Polymer की फर्स्ट यूनिट का एंड होता है। आपको किस सब्जेक्ट की इस टाइप से क्लास चाहिए कि आपका कंप्लीट रिवीजन एक ही क्लास में हो जाए, वो आप कमेंट करके मुझे बता सकती हो। आई होप आज की क्लास आप सबके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी। अब यहाँ पे सेकंड है हेट्रोजीनियस सिस्टम। इसमें आपके टू टाइप की कैटेगरीज देखने के लिए मिलती हैं, suspension polymerisation and emulsion polymerisation. ठीक है, तो ये notes हैं। जिस भी टॉपिक की डिटेल में क्लास चाहिए सर्च करो by my channel name and आपको क्लास मिल जाएगी। लिंक भी देख सकते हो, प्लेलिस्ट देखो Polymer chemistry की जितनी भी क्लास है वो सभी क्लास आपको वन बाय वन करके मिल जाएंगी और आप वहाँ से अपना कंप्लीट syllabus कर सकते हो। फ्री में आपका कोई चार्ज नहीं लगना है इस चैनल पे। सो थैंक यू। आपको इस टाइप से यूट्यूब पे कहीं कोई क्लास नहीं मिलेगी जो फ्री में आपको बुक अवेलेबल करा रहे हैं, notes करा रहे हैं, मैराथन क्लास करा रहे हैं। एमएससी की कोई भी मैराथन क्लास यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल नहीं है, सिर्फ इसी चैनल पे आपको इस टाइप की क्लासेस मिलेंगी, तो आप ओल्ड क्लासेस चेकआउट कर सकते हो।